फिल्म की शुरुआत में हम एक आदमी को देखते हैं जो बड़े आराम से अपने कमरे में सो रहा था। उसकी जब आंख खुली तो वो देखता है कि वो दरअसल एक सड़क पर सो रहा है। उसके सामने एक औरत बैठी थी जो अब उसके पास आकर आदमी से बातें करने लगती है। यही कहानी की मेन कैरेक्टर है जिसका नाम Kill Boksoon है। इनकी बातों से हमें पता चला कि वो आदमी जापान का बहुत बड़ा गुंडा है। Boksun उसे कहती है कि तुम अपने कमरे में ही सो रहे थे, पर अब मैं तुम्हें मार डालूंगी, जिस वजह से ही तुम्हें यह सड़क पर उठाकर ले आई, क्योंकि तुम्हें मारने के बदले मुझे पैसे मिलेंगे। वजह यह है कि मैं एक contract killer कातिल हूँ जो पैसे लेकर लोगों को मारती हूँ। ये मेरी जॉब ही है क्योंकि मैं एक किलर कंपनी में काम करती हूँ जिसका नाम MK कंपनी है, जो कॉन्ट्रैक्ट पर लोगों को मरवाती है और मैं वहाँ की खतरनाक किलर हूँ। आदमी कहता है मगर तुम मुझे नहीं मार सकती, इतना दम नहीं है। अगर तुम चाहती तो सोते हुए तो मुझे मार सकती थी ना। जिस पर Boksun कहती है कि हाँ बिल्कुल मार सकती थी, पर मेरी एक सत्रह साल की बेटी भी है जो हमेशा कहती है कि हर किसी को बराबरी का मौका मिलना चाहिए जिसमें सामने वाला इंसान अपनी हिफाजत कर सके, खुद को साबित कर सके। लो आज वो मौका मैं तुम्हें भी दे रही हूँ। इतना कहकर उसने तलवार आदमी के सामने फेंक दी और वो उसे अपने साथ लड़ने के लिए चैलेंज करती है, जहाँ इन दोनों के बीच तलवारबाजी की जबरदस्त लड़ाई होने लगी। दोनों ही एक दूसरे पर भारी पड़ रहे थे। इसी वजह से थोड़ी ही देर में Boksun को एहसास हुआ कि ये भी काफी ताकतवर बहादुर है, हो सकता है यही मुझे हरा दे। इसलिए वो बड़े चालाकी से अपनी गाड़ी के पास आई और दूर से ही उस पर गोली चला देती है, जिससे वो काफी जख्मी हो गया। फिर वो पास आकर आखिरी शूट करके उसका काम तमाम कर देती है और ऐसे अपने टारगेट को पूरा कर लेती है जो मिशन उसे इस आदमी को मारने का मिला था। फिर घर आकर Boksun घर के काम करने लगी। वो जब कपड़े उठा रही थी तो उसे अपनी बेटी के कपड़ों से सिगरेट का पैकेट मिला, जो देखकर उसे अपनी बेटी पर बहुत गुस्सा आया कि वो स्मोकिंग करती है और उसे अपने बचपन का वो वक्त याद आने लगता है जब उसके डैड ने Boksun को सिगरेट पीने की वजह से काफी बुरा मारा और ये आदत छुड़वाने के लिए उसे जबरदस्ती सिगरेट खाने को कहा था। अब ये वक्त याद करते हुए Boksun खुद भी सिगरेट पीने लगती है। फिर तभी उसकी बेटी भी स्कूल से वापस आ गई। Boksun उसे सब बताकर सिगरेट छोड़ने का कहती है, जिस पर उसकी बेटी बदतमीजी करने लगी। कहती है कि जो काम तुम खुद करती हो वो मुझे क्यों छोड़ने का कह रही हो। जो बोलकर वो अपने कमरे में चली गई। पर इस बात की वजह से Boksun को बहुत गुस्सा आने लगा। वो अपनी बेटी के कमरे में गई, लेकिन तब तक उसकी बेटी को एहसास हो गया था। वो कहती है मॉम I am sorry, मुझे वो सब नहीं बोलना चाहिए था, मैं शर्मिंदा हूँ, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। इसके बाद हम एक आदमी और एक लड़की को साथ देखते हैं जो दोनों बहन भाई थे और इस वक्त टीवी पर खबर देख रहे थे जिसमें बताया जा रहा था कि शहर के बहुत बड़े गुंडे का खून हो गया है, पर किसने मारा ये पता नहीं चल पा रहा है। अब ये वही गुंडा है जिसे Boksun ने मारा था, जिस पर वो आदमी जो खबर देख रहा था वो Boksun की तारीफ करने लगा, जिससे हमें पता चला कि ये असल में Boksun का बॉस है जिसने ही उसे गुंडे को मारने का टारगेट दिया था। अब बॉस की पसंदीदा किलर Boksun थी, जबकि बॉस की बहन ज्यादा Boksun को पसंद नहीं करती। उनकी बातों से पता चला कि बॉस की किलर कंपनी जिसका नाम MK कंपनी था उसके साथ Boksun का कॉन्ट्रैक्ट समझौता हुआ था, जो अब पूरा होने वाला था। पर बॉस आगे भी Boksun के साथ काम करना चाहता था, क्योंकि सब किलर्स में से वो सबसे ज्यादा बहादुर और ताकतवर है, जो आज तक एक भी मिशन में नहीं हारी। फिर वो एक होटल में अपने दोस्तों से मिलने गई, जो भी उसकी तरह ही कातिल ही थे, पर उनकी ख्वाहिश थी कि वो Boksun जैसी ताकतवर कातिल बने, पर फिलहाल उनके पास कोई जॉब नहीं थी, वो बेरोजगार थी। तब उनमें से एक लड़का बताता है कि हम MK कंपनी के मालिक यानी बॉस की वजह से बेरोजगार हैं, क्योंकि उनकी ही कंपनी की तरह और भी कई सारे किलर्स कंपनीज हैं, जिन सब के लिए और उनके किलर्स के लिए बॉस ने कुछ असूल बनाए। पहला कि कोई भी किसी बच्चे को नहीं मारेगा। दूसरा असूल था कि कोई भी अपनी कंपनी को छोड़कर दूसरी कंपनी का हिस्सा नहीं बनेगा। तीसरा और आखिरी असूल था कि कोई भी अपना मिशन पूरा किए बगैर काम को बीच में नहीं छोड़ेगा। जिन सब असूलों की वजह से उन्हें काम मिलना मुश्किल पेश आ रहा था। अब ये सारे असूल सुनकर वहाँ बैठे एक आदमी ने हाथ खड़ा कर दिया, यानी कि उसने इन असूलों की मुखालफत की, जो चीज बाकी कंपनीज को अच्छी नहीं लगी, और वो उस आदमी का हाथ ही काट देती है। अब वही लड़का जो दरअसल Boksun का दोस्त था कहता है, और रही बात Boksun की, इसके पास नौकरी इसी वजह से है कि बॉस इसे हर बार मिशन दे देता है, वरना इसमें इतनी काबिलियत नहीं कि ये कहीं और काम कर सके। अब ये सुनकर Boksun को उस पर गुस्सा आने लगा। वो कहती है अच्छा ये बात है, तो अगर तुम्हारे अंदर इतनी काबिलियत है तो साबित करके दिखाओ। जो साबित करने के लिए तुम्हें खून से लथपथ चाकू मेरे पास भेजना हो। और कहानी में खून से भरे चाकू का मतलब किसी को लड़ाई के लिए चैलेंज करना है, यानी कि Boksun उससे लड़ना चाहती थी, जो कहकर वो यहाँ से चली गई। पर जैसे ही अपनी गाड़ी के पास आई, वहाँ कुछ लोग खड़े थे जो उसकी गाड़ी से छेड़छाड़ कर रही थी। अब Boksun को देखकर वो साइड में तो हट गई, पर अब उसके साथ बदतमीजी करने लगती है। तब इतनी ही देर में यहाँ वो लड़का Boksun का दोस्त आ गया, जिसे उसने लड़ने के लिए चैलेंज किया था। वो उन आदमियों को पीछे हटाकर उन्हें खूब मारता है। वो अपनी महारतों से उन्हें मुक्के मार मार कर ढेर करता जाता है, जिसके बाद वो Boksun के पास आया। अब उसकी महारतों को देखकर Boksun काफी खुश और मुतासिर हुई और यहाँ इनकी काफी गहरी दोस्ती हो जाती है। फिर एक जगह पर लाकर Boksun उसे पैसे देती है और कहने लगी कि ये तुम्हारे काम आएंगे, जिस पर वो कहते हैं कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, बल्कि तुम एक कंपनी खोलो और मुझे वहाँ जॉब पर रख लेना। ये सुनकर वो बोली कि हाँ, मेरा कॉन्ट्रैक्ट भी वो उसके साथ वैसे खत्म ही होने वाला है, जिसके बाद मैं ऐसे ही करूँ। अब Boksun की बेटी अपने दोस्त के साथ थी और ये दोनों एक दूसरे को पसंद करती थी, पर उन्होंने अपने ताल्लुक की बात सबसे छुपा के रखी हुई। अब ये दोनों लड़कियां सिगरेट पी रही थी कि तभी यहाँ तीन लड़की आ जाती है, जिन्हें देखकर Boksun की बेटी यहाँ से जाने लगी। ये देखकर एक लड़का उसका हाथ पकड़ लेता है, वो उसे बदतमीजी करने लगा, जिस पर Boksun की बेटी को गुस्सा आ गया। वो कहती है कि मैं तुम्हारा हाथ तोड़ दूंगी, जो बोलकर यहाँ से जाने लगी। ये देखकर लड़की की दोस्त उसकी बेइज्जती पर हंसने लगी, जिस वजह से अब लड़की को Boksun की बेटी पर भी गुस्सा आने लगा। घर में जब Boksun और उसकी बेटी खाना खा रहे थे तो उसकी बेटी के पास बार बार किसी के मैसेजेस आ रहे थे, तो वो भी मोबाइल उठाकर मैसेज लिखने लगी। ये देखकर Boksun उससे पूछती है कि क्या तुम्हारा कोई लड़का दोस्त है जिसके मैसेजेस आ रहे हैं, जिस पर वो कहती है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो मैं अपनी दोस्त से बात कर रही हूँ। स्कूल में सब बच्चों ने स्पीच देनी है कि किलर कौन हो सकता है, मर्द या औरत, पर मैं मर्दों पर दूंगी क्योंकि औरतों के लिए किलर होना कोई मामूली बात नहीं है, ये काफी अजीब और बहुत बुरी बात है। अपनी बेटी की ये बात सुनकर Boksun काफी हैरान हुई और फिक्रमंद भी, क्योंकि उसकी बेटी को पता नहीं था कि उसकी माँ खुद कितनी बड़ी खतरनाक किलर है। अगले दिन Boksun जब अपने ऑफिस जा रही थी तो तभी वहाँ बॉस की बहन आ जाती है, जो Boksun से मिलकर ये एक्टिंग करती है कि जैसे वो उससे बहुत खुश है, पर अंदर ही अंदर वो उससे नफरत करती। अब एक जगह पर एक फाइटर किलर लड़की एक लड़के से लड़ाई कर रही थी। वो उसकी गर्दन पकड़ के पहले टेबल पर देकर मारती है और फिर कई बार मुक्कों से मारकर उसे बॉस की बहन के पास ले आती है। दरअसल बॉस की बहन अपनी कंपनी के लिए नए किलर्स तैयार कर रही थी और उन्हीं में से एक ये फाइटर किलर लड़की थी जो अब के किलर्स में सबसे बेहतरीन है। अब तभी यहाँ बॉस की बहन के साथ साथ Boksun भी अंदर आ जाती है, जिसे देखकर सारे उसका welcome करते हैं क्योंकि वो उनकी सीनियर और खतरनाक किलर थी। ये देखकर बॉस की बहन जेलिस हुई और वो सबको यहाँ उस killer fighter के बारे में बताती है कि आगे चलकर Boksun से भी अच्छे किलर बनेगी। अब ये सुनकर Boksun को अच्छा नहीं लगा और वो यहाँ से जाने लगी, जिस पर बॉस की बहन कहती है कि रुक जाओ Boksun, ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये लड़की इस उम्र में जितनी ताकतवर खतरनाक है तुम नहीं थी अपनी उम्र में। और अब वो इन दोनों को लड़ने के लिए चैलेंज करती है, जिसके बाद ही वो दोनों लड़ने के लिए एक दूसरे के आमने सामने आ जाती है और इनकी लड़ाई शुरू हो गई। वो लड़की बड़ी तेजी से अपने खास मूव्स का इस्तेमाल करते हुए Boksun पर बार बार हमला करती जा रही थी, पर Boksun जो किसी से कम नहीं थी वो बड़ी आसानी से इस हमले से हर बार बचती जाती है। फिर जब वो फाइटर किलर चाकू से Boksun पर आखिरी वार करने लगी तो तभी Boksun चालाकी से अपना हथियार सामने करके उसके हमले को रोक देती है और ऐसे वो इस लड़ाई में जीत जाती है। पर क्योंकि बॉस की बहन उससे नफरत करती है तो अब वो खुद ही Boksun को नीचे दिखाने की कोशिश करती है। इसके बाद Boksun अपने बॉस के पास गई, जहाँ वो उसे कह रहा था कि अब क्योंकि हमारा कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने वाला है तो मैं तुम्हारे साथ नया कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ ताकि तुम मेरे साथ मजीद काम करो। जिस पर Boksun कहती है कि मेरी बेटी अब बड़ी हो रही है, मैं नहीं चाहती कि मेरे इन कामों का असर उस पर पड़े, मैं तो इन कामों को हमेशा के लिए छोड़ने का सोच रही हूँ। वो ये बातें कर ही रही थी कि तभी Boksun के पास किसी की कॉल आई। कॉल पर जो था उसकी बातें सुनकर वो काफी घबरा गई, जल्दी से उठकर वहाँ से जाने लगी। ये फोन असल में उसकी बेटी के स्कूल से आया था और उसे बताया जा रहा था कि आपकी बेटी ने एक लड़के को कैंची मार दी है। फिर कुछ ही देर में Boksun स्कूल पहुँच जाती है, जहाँ उसे टीचर से पता चला कि उसकी बेटी के साथ उसके दोस्त भी शामिल थी, पर उन्होंने इतना खतरनाक काम क्यों किया दोनों ही ये नहीं बता रही। तो इस चीज की सजा देने के लिए उसकी बेटी को एक हफ्ते के लिए स्कूल से सस्पेंड कर दिया जाता है, यानी वो स्कूल नहीं आएगी। अब ये वही लड़का था जिसने पहले भी कई बार Boksun की बेटी से बदतमीजी करने की कोशिश की थी। फिर Boksun अपनी बेटी को वहाँ से ले जाने लगी, उसे काफी डांटती भी है। ये दोनों जब गाड़ी में बैठे तो Boksun उस पर गुस्सा करते हुए सवाल करने लगी कि आखिर तुमने उस लड़के को क्यों मारा। अब जो वो जवाब देती है वो सुनकर Boksun काफी घबरा गई। उसकी बेटी कहती है कि मैं तो उस लड़के को जान से मारना चाहती थी पर वो बच गया, जिस पर Boksun की होश उड़ गई। फिर वो अपने दोस्त के पास आकर उसे अपनी बेटी की ये सारी बात बता देती है और ये भी कि जब मैं सत्रह साल की थी तो मैंने अपनी जिंदगी का पहला खून किया था, पर अब मैं ये नहीं चाहती कि मेरे काम का बुरा असर मेरी बेटी पर भी पड़े। मुझे तो अभी डर सताने लगा है कि कहीं मेरी बेटी भी मुझ जैसी ना बन जाए। मैं तो उसे इस सबसे बहुत दूर रखना चाहती हूँ ताकि वो पढ़ लिख कर बड़ी होकर कुछ बने। हालांकि मैंने बॉस से ये कॉन्ट्रैक्ट किया था कि मेरे इन कामों का असर मेरी बेटी पर नहीं पड़ना चाहिए, पर ऐसा तो हो रहा है जिस वजह से मैं परेशान हूँ। मेरी बेटी भी परेशान रहने लगी है, पर उसे मेरे इन कामों का नहीं पता और मैं बहुत जल्द ये काम छोड़ दूँ। अब Boksoon जब घर पर थी तो वो अपनी बेटी को समझाने की कोशिश करती है कि वो अपने गुस्से पर कंट्रोल रखा करें और ऐसी बुरी हरकतें छोड़ दे, पर उसकी बेटी किसी भी बात को मानने से इनकार करके वहाँ से चली जाती है। उसकी बेटी अब बाहर आ गई, जिसके चेहरे पर काफी परेशानी छाई हुई थी, जो देखने से लग रहा था कि जैसे उसके साथ कुछ ऐसा हुआ है जो वो अपनी माँ को नहीं बता सकता। अब उसका बदलता हुआ बर्ताव देखकर Boksoon भी काफी परेशान रहने लगी थी। अब Boksoon के पास बॉस की कॉल आई जो उसे अगले मिशन पर जाने का कहता है और उसे उसका टारगेट बताता है जिसे उसने मारना था और कहता है कि इस बार तुम्हारे साथ वो killer fighter लड़की भी जाएगी, यानी वही लड़की जिसके साथ Boksoon ने लड़ाई भी की। मिशन पर जाने से पहले दोनों एक दूसरे से मिलती हैं। यहाँ वो killer fighter Boksoon को हथियार दिखाती है, जिसके बाद ये अपने मिशन पर निकल जाती है। इनका मिशन एक लड़के को मारना था जिसके घर ये पहुंच जाती है। वो जब सो रहा था तो ये उसके कमरे में बेहोशी की गैस छोड़ देती है, जिससे वो लड़का बेहोश हो गया, जिसके बाद वो अपना काम करने के लिए आगे बढ़ी। अब उन्हें ये खून इस तरह करना था कि ये ऐसी लगी जैसे लड़के ने खुद अपनी जान ली है। इसीलिए अब जैसे ही killer fighter उसकी नस काटने वाली थी तो तभी Boksoon उसे ऐसा करने से मना कर देती है और समझाती है कि अपनी जान लेने वाला इंसान कभी भी नस को सीधा नहीं काटता, बल्कि वो डरता होगा, घबराता होगा, इस वजह से नस उसकी टेढ़ी मेढ़ी कटती होगी, इसलिए हम भी इसकी नस ऐसी काटेंगे। और अब वो जैसे उसकी नस काटने वाली थी कि अचानक रुक जाती है और टेबल पर पड़ी इस लड़के की तस्वीर को देखने लगती है, जिससे उसे पता चलता है कि ये लड़का मिनिस्टर का बेटा है। पास में एक नोट भी पड़ा हुआ था जिसे पढ़ने से Boksoon को पता चला कि इस लड़के को असल में इसका बाप मिनिस्टर ही मरवाना चाहता है। वो ये नोट पढ़ ही रही थी कि तभी Boksoon के पास एक कॉल आई जो उसकी बेटी की थी, तो वो killer fighter को बाहर भेजकर अपनी बेटी से बात करने लगती है। उसकी बेटी कहती है, मामा मुझे माफ कर दीजिएगा, मैंने आपसे बदतमीजी की और प्लीज घर जल्दी वापस आइएगा। अपनी बेटी को ऐसे बात करते हुए देखकर Boksoon भी जज्बाती हो जाती है। उसकी आंख में आंसू आ गई क्योंकि आज तक उसकी बेटी ने इतने प्यार से बात नहीं की थी। वजह यह है कि अपने काम की वजह से Boksoon अपनी बेटी के साथ ज्यादा वक्त नहीं गुजार पाती थी। अब हम बॉस को देखते हैं जो अपने मिशन के लिए रशिया गया था और इस वक्त वो एक बार में बैठा हुआ था, जहाँ तभी उसके पास एक कॉल आई जो Boksoon की थी। वो बॉस को बताती है कि माफ कीजिएगा पर मैं इस मिशन में फेल हो गई हूँ। पर ये बात सुनकर वो उसको यकीन नहीं होता क्योंकि आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। जिस पर Boksoon कहती है कि मेरा यकीन कीजिए, मैं उस लड़के को मार ही नहीं पाई क्योंकि बेहोशी की गैस हमने कम छोड़ी थी और वो लड़का बेहोश ही नहीं हुआ, उठ गया था, तो हम अपना मिशन पूरा ही नहीं कर पाए। सच बात तो ये थी कि Boksun झूठ बोल रही थी, क्योंकि उसकी बेटी ने फोन करके उसे जज्बाती कर दिया था, इसी वजह से वो लड़के को नहीं मार पाई। ये सुनकर बॉस को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि तुमने हमारी कंपनी के असूल को तोड़ा है, जिसकी सजा तुम्हें मिलकर ही रहेगी, क्योंकि कंपनी का जो असूल मैंने बताया है उसके मुताबिक आप मिशन को बीच में नहीं छोड़ सकते। और फिर तभी बाहर के सभी लोग उस पर हमला कर देती है एक साथ, जिनसे अकेला ही बॉस भिड़ जाता है। जो कोई भी उसे मारने के लिए आ रहा था वो बड़ी आसानी से उसे पकड़कर मारकर दूर फेंक रहा था। वो बारी बारी सबके हमलों को रोक कर पहले हाथों से उन्हें मारता और फिर गोली से शूट कर दिया करता था और ऐसे उसने सबको ढेर कर दिया। और अब वो दोबारा Boksun से बात करने लगा, कहता है कि तुमने जो असूल तोड़ा है उसकी सजा मौत है, क्योंकि यही कंपनी का असूल है कि अगर तुम अपना टारगेट छोड़कर ही आ जाओगे मिशन पूरा किए बगैर तो तुम्हें जान से मार दिया जाएगा। ये सुनकर Boksun कहती है कि अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं हो रहा तो आप बेशक killer fighter लड़की से पूछ लीजिए, जो कहकर वो बॉस की बात उससे करवाती है, जिस पर वो भी झूठ बोल देती है कि हाँ सच में हमसे ये मिशन नहीं हो पाया। अब Boksun बॉस से कहती है कि अगर आप मुझे इस सजा से बचा लेंगी तो मैं आपके साथ आगे भी काम करूंगा, हम फिर से कॉन्ट्रैक्ट बना लेंगे। अब रशिया का मिशन खत्म करने के बाद जब बॉस वापस जा रहा था तो प्लेन में बैठकर वो अपनी बहन को फोन करता है और Boksun के मिशन पूरी ना करने वाली बात उसे बता देता है, जिस पर वो कहती है कि उसने तो कंपनी का असूल तोड़ा है तो अब उसे सजा मिलनी चाहिए, हमें उसे मार देना चाहिए। जिस पर बॉस कहता है कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि वो हमारी कंपनी की सीनियर किलर है, उसने कहा है कि वो हमारे साथ आगे भी काम करेगी और मैं उसके साथ काम करना चाहता हूँ। जो कहने के बाद उसने फोन काट दिया और अब वो उस वक्त को याद करने लगता है जब वो Boksun के डैड को मारने गया था। उसे भी दरअसल उन्हें मारने का कॉन्ट्रैक्ट मिला था। वजह यह है कि उसके डैड पुलिस में थे। ये जब उन्हें मारने वहाँ पर गया तो तभी Boksun आ गई, जिसे देखकर ये रुक जाता है। पर अब Boksun खुद अपने डैड को ही मार देती है क्योंकि वो तो पहले ही अपने डैड से बहुत तंग थी, वो उस पर काफी जुल्म किया करती थी। ऐसा करने के बाद उसे कोई दुख शर्मिंदगी नहीं हुई, बल्कि वो तो मुस्कुरा रही थी। उसकी उम्र काफी छोटी थी, सिर्फ सत्रह साल, और ये उसकी जिंदगी का पहला खून था। तब से लेकर आज तक उसने कई सारे लोगों को मार दिया और वो अपने बॉस के साथ काम कर रही है। और क्योंकि कभी भी वो अपने मिशन में नाकाम नहीं हुई तो इसी वजह से इस मिशन की वजह से बॉस को उस पर यकीन नहीं हो रहा था। उन्हें कहीं ना कहीं शक था कि Boksun झूठ बोल रही है, क्योंकि जाहिर है इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि इतने छोटे से मिशन में वो फेल भला कैसे हो सकती है। अब बॉस की बहन Boksun की दोस्त के पास जाती है और उसे एक मिशन पर भेजती है, टारगेट भी बता देती है। अब खबरों में दिखाया जा रहा था कि मिनिस्टर के बेटे का खून हो गया है, जो देखकर Boksun काफी हैरान हुई क्योंकि इसने तो उसे छोड़ दिया था, तो फिर आखिर अब उसे किसने मार दिया। इतनी ही देर में यहाँ उसकी बेटी आ गई और ये दोनों आपस में बात करने लगती है। अब यहाँ Boksun की बेटी अपनी मॉम को सारी बात सच सच बता देती है कि मैं अपनी दोस्त को पसंद करती हूँ और जब मैं अपनी दोस्त के बहुत पास बैठी हुई थी तो उसी लड़की इन्हीं मिनिस्टर के बेटे ने हमारी तस्वीरें बना ली थी। मैंने उसे तस्वीरें डिलीट करने को कहा, जिस पर उसने कहा कि कर दूंगा, लेकिन एक शर्त पर, अगर तुम मेरे साथ गलत ताल्लुक बनाओगी तो। पर मैंने वो काम करने से साफ साफ मना कर दिया, जिस पर उस लड़के ने मुझे धमकी दी कि मैं तुम्हारी तस्वीरें इंटरनेट पर डाल दूंगा, जिस बात से मुझे गुस्सा आ गया और उस दिन मैंने स्कूल में उसे कैंची मार दी। यानी कि वो लड़का जिसे Boksun मारने गई थी मिनिस्टर का बेटा ये वही था जो Boksun की बेटी को परेशान किया करता था और उसकी तस्वीरें बना ली थी। फिर वो रोते हुए कहती है कि मेरी दोस्त नहीं चाहती थी कि हमारे इस ताल्लुक के बारे में आपको या किसी को भी पता चले। यही वजह है कि मैंने आपको ये बात नहीं बताई। जिस पर Boksun कहती है, मगर तुमने गलती की, तुम्हें ये बात मुझे पहले ही बता देनी चाहिए थी, तो आज मुझे इतना दुख ना होता। ये सुनकर उसकी बेटी कहती है कि अगर मैंने नहीं बताया तो आपने मुझे कभी बताया है कि आप क्या काम करती हैं। जो सुनकर तो Boksun के होश उड़ जाते हैं। वो सोचती है कि कहीं इसको कुछ पता तो नहीं चल गया मेरे काम के बारे में कि मैं खतरनाक किलर। अब तभी उनके दरवाजे की घंटी बजती है। Boksun देखती है कि वहाँ पर killer fighter लड़की है जो उसी से मिलने आई है। तब उसे अंदर लाकर Boksun उसे पकड़कर उसकी गर्दन पे चाकू लगा देती है और पूछती है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो। दरअसल Boksun यहाँ पर नाटक कर रही थी ताकि उसके काम के बारे में उसकी बेटी को पता ना चल जाए। इशारों में उसने killer fighter को भी समझा दिया था। तो वो लड़की बताती है कि मुझे असल में MK कंपनी वालों ने निकाल दिया है। जिसके बाद ये दोनों एक होटल में गई जहाँ MK कंपनी के बाकी वर्कर्स भी आ गई जो इनके दोस्त ही थे। इनकी बातों से उनको पता चला कि जो मिशन Boksun और killer fighter ने छोड़ा था, यानी उस लड़की को मारने का, उसे बाद में Boksun के दोस्त ने पूरा किया। मिनिस्टर के बेटे को मारकर जो जानकर Boksun को काफी बुरा लगा। अब तभी Boksun के दोस्त के पास बॉस की बहन की कॉल आती है, जो कॉल Boksun उठाती है, जिसकी बातों से उसे पता चला कि Boksun का छोड़ा हुआ टारगेट उसकी दोस्त को बॉस की बहन ने ही दिया था। जिसके बाद बॉस की बहन वहाँ पर बैठे हुए लोगों से बारी बारी बात करती है और उन्हें एक मिशन देती है। जिसके बाद अगले ही पल होटल का मालिक Boksun की गर्दन में रस्सी डालकर उसे खींचने लगता है और अभी सारे एक साथ मिलकर उस पर हमला कर देते हैं, क्योंकि बॉस की बहन ने उन्हें जो मिशन दिया था वो यही था, Boksun को जान से मारने का। लेकिन वो अकेले ही सब पे भारी थी। वो सबके हमलों का बहादुरी से मुकाबला करती है, एक एक करके सबको मारकर दूर फेंकती जाती है। वो कभी अपने हाथों से तो कभी अपनी टांगों से प्लेट्स उठा उठा कर उन पर फेंक कर मारे। इस लड़ाई में killer fighter भी Boksun का ही साथ देती है और अब वो दोनों मिलकर एक एक करके सभी को मार देते हैं। अब जब Boksun अपने दोस्त को मारने लगी तो वो कहते हैं कि प्लीज मुझे माफ कर देना, ये सब मैंने खुद अपनी मर्जी से जानबूझ के नहीं किया, बल्कि ऐसा करने के लिए मुझे बॉस की बहन ने ही कहा। अब तभी Boksun का फोन बजने लगा। वो जब चेक करती है तो वहाँ पर उसकी बेटी की बहुत सारी कॉल्स आई हुई थी। तो अब Boksun अपनी बेटी से बात करते करते वहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी सामने से बॉस आकर उसे पकड़ लेता है। वो उसका गला दबाकर जान से मारने की कोशिश करता है, पर तभी यहाँ killer fighter भागी भागी आती है और बताती है कि ये हमला आपकी बहन ने करवाया था, इसमें Boksun की कोई गलती नहीं है। ये सुनकर बॉस Boksun को छोड़ देता है, जिस पर वो कहती है कि अब मैं तुम्हारी बहन को नहीं छोड़ूंगी। बॉस कहता है कि अगर तुमने मेरी बहन को कुछ किया तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। Boksun कहती है कि अगर मैं तुम्हारी बहन को मारूं या ना मारूं, पर बाकी कंपनीज वाले मार देंगे, क्योंकि अगर उन्हें पता चला कि तुम्हारी कंपनी के लोग उसकी वजह से मरे हैं तो वो उसे नहीं छोड़ेंगे। ये सुनकर बॉस कहता है कि नहीं, मैं अपनी बहन को भी बचा लूंगा और तुम्हें भी, क्योंकि आगे भी मैं तुम्हारे साथ काम करना चाहता हूँ। इस बात का वो कोई जवाब नहीं देती और वहाँ से चली जाती है। लेकिन अब बॉस killer fighter लड़की को नहीं छोड़ता, उसे जान से मार डालता है, क्योंकि उसने Boksoon का साथ जो दिया और अब वो उसकी बहन की सच्चाई भी जान गई थी। वो नोकदार चीज को उसकी गर्दन में घुसा देता है, जिससे उसकी आंखों से खून निकलने लगा और बड़ी बेरहमी से उस बेचारे की मौत हो जाती है। अब जब Boksun घर आई तो वो देखती है कि उसकी बेटी रो रही है, क्योंकि उसने कॉल पर सुन लिया था कि कोई उसकी माँ को मारना चाहता है। इस पर Boksun जैसे उसे समझाने लगी, वो कहती है कि नहीं, आपको मुझे सच्चाई बतानी ही होगी, क्या आप कोई जासूस हैं, क्योंकि मैंने आपके बैग में गन देखी थी। ये सुनकर Boksun को तसल्ली हुई कि इसे मेरी सच्चाई का नहीं पता और वो अपनी बेटी से झूठ बोल देती है कि हाँ बेटा, मैं एक जासूस ही हूँ, लेकिन तुमसे वादा करती हूँ कि आगे से ये काम नहीं करूंगी, अब से छोड़ दूँ। मेरे दोस्तों के साथ मेरा झगड़ा हो गया है, मुझे इस बात का अफसोस है कि मैं ये काम करती हूँ। इस पर उसकी बेटी कहती है कि माँ मुझे भी अफसोस है, मैंने अपने दोस्त पर भरोसा किया, असल में वो तो मुझे धोखा दे रही थी, वो मेरे साथ प्यार का बस नाटक कर रही थी और उसकी वजह से मैंने उस लड़के को कैंची मारी और अब अपनी अपनी गलती की वजह से यहाँ ये दोनों ही काफी दुखी हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि सभी कंपनीज की मीटिंग हो रही है, क्योंकि MK कंपनी के किलर Boksoon ने दूसरी कंपनी के किलर्स को मार दिया था, जो चीज असूलों के खिलाफ थी। जिस पर एक आदमी वो उसके पास आया और कहता है कि क्योंकि MK कंपनी के किलर ने गलती की है तो सजा उसके मालिक को यानी बॉस को ही मिलेगी। जो कहकर वो चाकू को बॉस के पास रख देता है। ये देखकर बॉस को काफी गुस्सा आ गया और वो चाकू उठाकर उस आदमी पर ही वार कर देता है। चाकू को उसके मुंह और गर्दन में घुसा देता है, बुरी तरह काट कर उसकी जान ले लेता है और उसका वहाँ खून ही खून हो जाता है, क्योंकि ये चीज भी असूल के खिलाफ थी। कोई भी मीटिंग में हथियार वगैरह नहीं लेकर आएगा। अब Boksun अगला कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए MK कंपनी के ऑफिस जाती है, जहाँ Boksun की मुलाकात वो उसकी बहन से हुई। अब वो जानती थी कि मुझ पर हमला और किसी ने नहीं बल्कि बॉस की बहन ने ही करवाया था, जिस वजह से Boksun को उस पर गुस्सा तो पहले ही था, जिस चीज का वो बदला लेना चाहती थी। कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करने से पहले वो उस पेन से बॉस की बहन पर हमला कर देती है। पेन को उसने गर्दन में घुसा दिया, उसकी पूरी गर्दन काट दी, जिससे उसका खून ही खून हो गया और वो मारी गई। साइन करने के बाद Boksun यहाँ से चली जाती है। उसने वहाँ पर खून से भरा हुआ पेन छोड़ा था, जिसका मतलब था कि अब वो बॉस को लड़ाई के लिए चैलेंज कर रही है। इस बात की खबर जब बॉस को पता चली तो वो Boksun की बेटी को कॉल करता है और उसे बताता है कि मैं तुम्हारी मॉम के साथ कंपनी में काम करता हूँ, मुझे उनका चैलेंज मिल गया है, तुम अपनी माँ से कह देना कि कल ऑफिस आ जाना, हमने बात करनी है। फिर जब उसकी बेटी Boksun के साथ खाना खा रही थी तो वो अपनी मॉम को बता देती है कि आपके ऑफिस से कॉल आई, आपको कल अपनी कंपनी में काम पर जाना है। ये सुनकर Boksun समझ गई कि बॉस ने चैलेंज को कबूल कर लिया है, इसीलिए वो अगले ही दिन MK कंपनी के ऑफिस जाने लगती है, अच्छे से तैयार होकर। उसे किसी बात की परवाह नहीं थी, हालांकि वो जानती थी कि वहाँ जाकर मेरे साथ क्या होने वाला है। और अब जैसे वहाँ पहुंचकर Boksun दरवाजा खोलती है, बॉस उस पर एक साथ गोलियों की बारिश कर देता है, पर एक भी गोली उसे नहीं लगी, क्योंकि जानबूझकर बॉस ने कोई भी निशाना ठीक से नहीं लगाया था। वजह ये थी कि वो Boksun को गोली से मारना नहीं चाहता था। जिसके बाद ये दोनों बैठकर बातें करने लगते हैं। इन्होंने खूब शराब पी और अब ये अपनी लड़ाई के बारे में बात करने लगते हैं। अब वो दोनों ही जानते थे कि हम बहादुर और ताकतवर हैं और दोनों ही एक दूसरे से लड़ाई में नहीं जीत सकते। एक वजह ये भी थी कि दोनों एक दूसरे की हर चाल को समझते थे और खतरनाक किलर थे। अब Boksoon बॉस को कहती है कि मैं जानती हूँ आप मुझे नहीं मार सकते, मुझे आपकी कमजोरी पता है, आपकी कमजोरी मैं, क्योंकि आप मुझसे प्यार करती है, मैं जान गई हूँ। ये बात सच भी थी क्योंकि जब पहली बार उसके बॉस ने Boksoon को देखा था तो तभी से उसे प्यार हो गया था। इन्हें जब वो उसके डैड को मारने गया था, जब Boksoon सत्रह साल की थी, जो कहकर अचानक ही Boksoon अपने बॉस पर हमला कर देती है, उसके पेट में तलवार घुसा देती है, जिस पर बॉस कहता है कि ये सब कुछ तुम्हारी बेटी भी देख रही है, जो जानकर Boksoon को इस बात का बहुत दुख होता है। उसकी बेटी ये सब देखकर काफी दुखी हो गई कि मेरी माँ का ये रूप है, उसकी आंखों में आंसू आ गई। Boksoon को भी अफसोस था क्योंकि आज उसका असली चेहरा उसकी बेटी के सामने आ गया था जो वो नहीं चाहती थी। इस बात से टूटकर Boksoon अपने घर आने लगी, अपनी बेटी के कमरे में गई जहाँ वो सो रही थी, पर हकीकत में उसकी बेटी तो उसकी असलियत जान गई थी, पर यहाँ वो ऐसे करके दिखाती है जैसे उसने कुछ नहीं देखा। और अब हम कुछ दिन के बाद का वक्त देखते हैं जहाँ पर Boksoon की बेटी अपने स्कूल जाती है। वो अपनी दोस्त को गले लगाकर उसे धमकाती है कि अगर तुमने मुझे धोखा दिया और मेरा साथ ना दिया तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगी। अब जान से मारने की धमकी देना ये इस बात की तरफ ही इशारा था कि Boksoon के बुरे कामों का असर उसकी बेटी पर भी हो गया था, जो चीज हालांकि उसकी माँ कभी नहीं चाहती थी, पर अब आखिर ऐसा हो ही गया। वो अपनी माँ की तरह बहादुर ही है और आगे चलकर शायद वो भी खतरनाक किलर बने, अपनी माँ से भी कई गुना ज्यादा। उसकी भी मुस्कुराहट अपनी माँ की तरह शैतानी थी जो आने वाले खतरे की तरफ इशारा कर रही थी। और इसी के साथ ये फिल्म इधर ही खत्म हो जाती है।